My dear student, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आ, मेरा तारुफ यानी अपना तारुफ कराना कैसे कराते हैं तो इसके ऊपर हम देखते हैं। तो सबसे पहले अपना नाम बताते हैं। मेरा नाम अब्दुल्ला है। अब्दुल्ला कहते हैं अल्लाह का बंदा। तो अल्लाह का बंदा कैसा होना चाहिए? वो जिसके अखलाक अच्छे हों। क़यामत के दिन मोमिन के अमाल में से जो चीज़ सबसे ज़्यादा भारी होगी तोल में, वो उसके अच्छे अखलाक हैं। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। अब हम देखते हैं कि अच्छे अखलाक में क्या चीज़ आती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान वो है जिसकी ज़बान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज हों, यानी किसी को ज़बान और हाथ से तकलीफ़ ना दी जाए। ज़ुबान से हम कितने गुनाह करते हैं हमें अंदाज़ा नहीं है। झूठ बोलना, तोहमत लगाना, गीबत करना, किसी की पीठ पीछे बुराई करना, चुगली करना, चीख कर बात करना, ताना देना, गाली देना, गाने गाना, तंज करना, बददुआ करना, लानत करना, किसी की झूठी तारीफ़ करना, ये सारे ज़ुबान के गुनाह हैं। तो हमें इन गुनाहों से बचना है। फिर अपने हाथ अपने पास रखें, अपने हाथों से भी किसी को तकलीफ़ ना दें। कैसे? लड़ाई झगड़ा तो बिल्कुल नहीं करना अपने दोस्तों से, क्योंकि ये एक दूसरे से हाथ जब बेकाबू हो जाते हैं तो फिर दूसरे को तकलीफ़ देते हैं लड़ाई कर। फिर चलते हुए छिलके रास्ते में नहीं फेंकना, ये भी कोई इससे फिसल सक, सकता है और फिर हम अपने माहौल को गंदा करते हैं। हमेशा जो कचरा है वो कूड़ेदान में फेंकना है। इसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमेशा सच बोलो। तो एक मोमिन जो होता है, अब्दुल्ला, अल्लाह का बंदा, वो हमेशा सच बोलता है, क्योंकि सच बोलना नेकी के रास्ते पर डाल देता है और नेकी जन्नत तक पहुंचा देती है। फिर ये कि मैं पाँच साल का हूँ, अपनी उम्र बताते हैं कि मैं कितने साल का हूँ। फिर मैं पहली जमात में पढ़ता हूँ, यानी मैं स्कूल में पहली जमात में पढ़ता हूँ। मुझे दूध पीना पसंद है। दूध जो है उसमें कैल्शियम होती है जो आ, हमारी हड्डियों के लिए बहुत ज़रूरी होती है। फिर मुझे सेब और आम बहुत अच्छे लगते हैं, यानी मैं खाना खाने में कुदरती चीज़ें पसंद करता हूँ और मुझे जो है वो बाज़ार की चीज़ें नहीं खाता मैं, क्योंकि ये सेहत के लिए नुकसानदेह होती हैं। ना ही मैं फिज़ी ड्रिंक्स पीता हूँ और ना ही मैं पैकेट वाले कुरकुरे और चूरन खाता हूँ।
मैं, मुझे फुटबॉल खेलना पसंद है। खेल सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, इसलिए मैं अपने दोस्तों के साथ फुटबॉल खेलता हूँ। मैं बड़ा होकर डॉक्टर बनूंगा। डॉक्टर तो बनेंगे, कोई इंजीनियर बनेंगे, लेकिन मैं क्या बन सकता हूँ अभी से ये सोच के साथ कि मैंने अच्छा इंसान बनना है। मैं फौजी बनूं, डॉक्टर बनूं, इंजीनियर बनूं, लेकिन मैंने अच्छा इंसान बनना है। अच्छे इंसान बनने के लिए बहुत ज़रूरी है कि मैं अभी से अपने अंदर अच्छी आदतें पैदा करूं। वो सुबह उठने की आदत, सुबह सवेरे नमाज के लिए उठना। तो मैं सुबह सवेरे कोशिश करता हूँ कि नमाज के लिए उठूँ। इसके लिए मैं ये करता हूँ कि मैं रात को जल्दी सो जाता हूँ। मैं अपने वालिद साहब के साथ नमाज पढ़ता हूँ। अच्छे बच्चे जो होते हैं वो सुबह फजर में और बाकी पांच नमाजें भी अपने वालिद साहब के साथ पढ़ते हैं। लड़कियां वालदा के साथ और लड़के वालिद के साथ मस्जिद में जाकर नमाज पढ़ते हैं। मैं स्कूल जाने से पहले अपना बिस्तर ठीक करता हूँ। अपनी ये आदत भी बहुत अच्छी है कि आप अपने अपना काम खुद करने की आदत डालें। मैं हर खाने से पहले हाथ धोता हूँ। ये भी बहुत अच्छी आदत है। आपके हाथ के ऊपर जरासीम होते हैं जो कि साबुन से अच्छी तरह हाथ धोने से हाथ साफ हो जाते हैं और पेट की बीमारियां नहीं लगती। मैं स्कूल से घर आने पर सलाम करता हूँ। जब भी घर में दाखिल हों तो अस्सलाम वालेकुम बुलंद आवाज़ में कहें। इससे आपके घर वालों पे सलामती भी भेजी जाती है, आपको इसका आने का ऐलान भी हो जाता है कि आप घर में दाखिल हो गए हैं। मैं खाने के बाद दांत साफ करता हूँ। आमतौर पे हम रात सुबह उठ के दांत साफ करते हैं, लेकिन असल में दांत हर खाने के बाद साफ करने चाहिए। बेशक आप टूथपेस्ट ना लगाएं, मिसवाक से या खाली ब्रश से ही दांत साफ कर लें। मैं दोस्तों का ख्याल रखता हूँ। कैसे? मैं अकेला नहीं खाता। जब भी मैं कोई चीज़ खाता हूँ तो अपने दोस्तों को भी उसकी आ, उसके लिए कहता हूँ। फिर मैं चीज़ें शेयर करता हूँ। मैं जो मेरे पास खिलौने होते हैं, मैं अपने दोस्तों के साथ, अपने बहन भाइयों के साथ मिलकर खेलता हूँ। और फिर मैं अपनी बारी का इंतज़ार करता हूँ। जब हम खेल के मैदान में खेल रहे होते हैं तो मैं धक्कम पेल नहीं करता, बल्कि मैं सब्र से अपनी बारी का इंतज़ार करता हूँ। और फिर जब टीचर बुलाती हैं तो मैं लाइन बनाकर, कितार बनाकर क्लासरूम में जाता हूँ।
मैं घर में अपने माँ बाप का हाथ भी बटाता हूँ। तो जो अच्छे बच्चे होते हैं वो घर में अम्मी अब्बू के साथ काम भी करवाते हैं, घर की चीज़ें समेटना, अम्मी के साथ कपड़े रस्सी पे डाल देना, गंद ना फैलाना, घर की सफाई कर देना। मुझे उम्मीद है कि आपको आ, मेरा तारुफ जो है वो लेसन पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल।